चलिए नमस्कार दोस्तों, आ जाइए जल्दी से। Welcome to all of you. जल्दी जल्दी कनेक्ट हो जाते हैं, आइए। I hope my audio video is clear to everyone and जल्दी जल्दी जुड़ जाते हैं। पूजा, छवि, सनशाइन, राखी, दिलीप, जितने भी लोग कनेक्ट हो रहे हैं, very very good morning to all of you. जल्दी जल्दी दोस्तों कनेक्ट हो जाइए और जल्दी से मैं क्लास शेयर कर देता हूँ। और जितने भी हमारे लोग मिल रहे हैं, जुड़ रहे हैं, जल्दी से जल्दी आप सब लोग कनेक्ट हो जाइए। चलिए, जय श्री राम है जी, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, राधे राधे। जल्दी से कनेक्ट होंगे जितने भी मित्र हमारे जुड़ रहे हैं, ठीक है। हाँ जी, बस एक बार मैं देख लूँ इज एवरीथिंग। अच्छा बता दीजिए दोस्तों, आवाज़ मेरी ओके है, सब चीज़ ओके है? जल्दी से मेरे को तेजी से बता दीजिए, is audio video clear to everyone? सादर प्रणाम सब लोगों को, ठीक है। मृदुला, ज्योति, निधि, रेखा, निरंजन, सरिता, चलिए हैप्पी करवा चौथ है जी, बिल्कुल। जो लोग आज व्रत पे हैं, है ना, उनको भी आ, क्या कहते हैं, शुभकामनाएं, पूरा अच्छे से सब जाए, सब बढ़िया रहे, है ना। हाँ जी, चलिए, हाँ जी, आइए दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं ना, आज का प्रोग्राम स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं कितने लोग हमारे पास कनेक्ट हो पा रहे हैं। हाँ जी, सब चीज़ बढ़िया है। हाँ जी, सब चीज़ बढ़िया है, ओके। आइए स्टार्ट कर लेते हैं। मेरा जो टेलीग्राम है वो है इंग्लिश बाय deepak sir. और गाइज अगर कोई कोर्स आप लेना चाहते हैं, ठीक है, तो आप जा सकते हैं कहाँ पर, हमारी ऐप है, आ, एक मिनट रुक जाइए। हाँ जी, हमारी ऐप है Testbook dot com. Testbook dot com में SuperCoaching के टैब में एक टीचिंग एग्जाम है जहाँ पर हमारे सारे रिलेटेड कोर्स जो है वो मिल सकते हैं, तो वहाँ पर जाकर आप कोर्स भी देख सकते हैं। चलिए तो आइए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आज की क्लास थोड़ा सा मतलब मेरे हिसाब से मैंने मुश्किल बनाई है, मेरे हिसाब से मैंने कोशिश करी है कि हल्का फुल्का ये मुश्किल रहे और देखते हैं कि आप लोग कितना अच्छा परफॉर्म करते हैं, ठीक है। मैंने कोशिश करी है कि क्वेश्चंस को थोड़ा टिपिकल बनाया जाए, थोड़ा मुश्किल बनाया जाए, है ना, और देखते हैं कितने लोग इसको सही कर पाते हैं। चलिए, अच्छा पहली तो पांच स्पेलिंग है, उसमें तो पांच नंबर आ रहे हैं, उसमें मैं कोई चेक नहीं कर रहा हूं, ठीक है। पहली पांच स्पेलिंग है जिसमें आपके पांच नंबर आ रहे हैं और उसमें मैं बहुत ज्यादा क्रॉस चेक नहीं करूंगा। चलो बना दो जल्दी से, पांच स्पेलिंग में इतने लोग भी जुड़ जाएंगे। फाइव आउट ऑफ फाइव स्पेलिंग कर दीजिए। चलिए बहुत ध्यान से, बहुत सिंपल है यार। देखो स्पेलिंग मैंने बिल्कुल कंफ्यूज करने के लिए नहीं रखी है ना, एक सिंपल स्पेलिंग जिस तरीके से बिहार के पेपरों में आई थी या आ सकती है या किसी और एग्जाम में आ सकती है वो पूछी है, ज्यादा टिपिकल नहीं पूछी, राइट। चलिए, तो क्विजीन की स्पेलिंग सब लोग जानते हैं हम, इट इज लाइक है ना डी फॉर दिल्ली। क्विजीन जो है वो हमारा क्या है, वो हमारा डी फॉर दिल्ली स्पेलिंग है, ये ध्यान रखिएगा, राइट। चलिए बहुत सिंपल, अगला स्पेलिंग बता दीजिए सेकंड नंबर। अगला स्पेलिंग बता दीजिए सेकंड नंबर क्या कह रहा है। चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए, लोगों तक पहुंचा दीजिए, और आपस की मित्रता हो गई हो तो आ जाइए, ठीक है ना। हाँ जी, थोड़ा गला खराब है, तबीयत हल्का नसाज है, ठीक है, बट क्लास को कंटिन्यू रखते हैं और कोशिश करेंगे कि हमारा कोई दिक्कत ना आए। चलिए, हाँ जी, द करेक्ट स्पेलिंग क्या है? डी फॉर दिल्ली। ज्यादा तेज नहीं बोल पाऊंगा और है ना बहुत ज्यादा इधर उधर नहीं, बस सिर्फ आंसर्स लेते चलेंगे, है ना। हाँ जी, चलिए, डिफरेंशियल डी फॉर दिल्ली, जल्दी बताइए नेक्स्ट वन क्या है। कोशिश करिए पांच में से पांच नंबर आपके आ जाए, कोशिश करिए पांच में से स्पेलिंग में पांच में से पांच नंबर आ जाए, क्योंकि इसी लेवल का स्पेलिंग आपको देखने को पेपरों में मिलेगा। हाँ जी, चलिए गुड मॉर्निंग है, जल्दी जल्दी कनेक्ट हो जाइए, तेजी से आ जाइए। आज के क्वेश्चन हल्का टफ लग सकते हैं, पता नहीं, वैसे तुम लोग तो अब चैंपियन हो और तुम्हारे लिए कुछ भी टफ नहीं बचा है, ठीक है। हाँ चलिए, द करेक्ट स्पेलिंग इज, जल्दी बता दीजिए यहाँ की करेक्ट स्पेलिंग क्या है। यहाँ की स्पेलिंग है सी फॉर कैट, डिसर्नमेंट। यहाँ पे स्पेलिंग क्या है? डिसर्नमेंट, सी फॉर कैट हमारा करेक्ट स्पेलिंग है। अच्छा देखो, ये चीज क्या बताती है कि आप लोगों ने इंग्लिश देखी है, आप इंग्लिश को जानते हैं और आप इंग्लिश कर भी सकते हैं, इतनी बड़ी कोई बात नहीं है। चलिए, हाँ जी, फाइंड द इनकरेक्ट वन, बहुत तेजी से बता दीजिए इसमें कौन सा इनकरेक्ट है, तेजी से, स्पीड से लोगों तक चैनल को पहुंचा दीजिए, है ना, वीडियो को शेयर कर दीजिए। हाँ जी, फाइंड द इनकरेक्ट वन, इसमें कौन सा है, है ना। देखो पैम्पलेट का स्पेलिंग सही है, परजीवियर का सही है, पीजेंट सही है, है ना। पोर्ट्रेट का स्पेलिंग पोर्ट्रेट करके ऐसे बनता है आई थिंक, राइट। तो ये पोर्ट्रेट का स्पेलिंग थोड़ा अलग बनता है, तो हमारा बी फॉर बॉम्बे जो है वो स्पेलिंग गलत है, राइट। बी फॉर बॉम्बे क्या हो गया दोस्तों, वो गलत हो गया। चलिए ये और बता दीजिए, बहुत ध्यान से बता दीजिए लास्ट स्पेलिंग, और पांच में से पांच नंबर आप ले सकते हैं। फाइंड दी एरर नहीं है, फाइंड दी स्पेलिंग है, ठीक है। फाइंड दी करेक्ट स्पेलिंग, ऊपर इंस्ट्रक्शन गलत है, ऊपर इंस्ट्रक्शन गलत है। फाइंड दी करेक्ट स्पेलिंग, सही स्पेलिंग को फाइंड आउट करिए। चलिए ये बताइए इसमें से हमारी कौन सी स्पेलिंग गलत है। चलो पांच में से पांच नंबर मुझे दिख रहे हैं लोगों के, है ना। कैमोफ्लाज अगर मैं बोलूं तो ये हमारा स्पेलिंग है, और मुझे लगता है कि हम पांच में से पांच नंबर लेकर आ चुके हैं, ठीक है। अब आ जाइए, बहुत सिंपल सिंपल जेरेंड पार्टिसिपल के क्वेश्चन रहेंगे, और मैंने एडिशनल क्वेश्चन ऐड करे हैं जो हमारे को लगता है कि कहीं ना कहीं हमारे काम आएंगे, और नए नए क्वेश्चन हैं। चलिए सिक्स नंबर बता दीजिए क्या कह रहा है आपको। दिवाली का टाइम चल रहा है, है ना। हाँ जी, पैडागॉजी की प्रियंका मैं अलग क्लासेस बना दूंगा दोस्तों, जितने लोग भी सीटेट के लिए हैं पैडागॉजी की मैं अलग क्लासेस बना दूंगा। थोड़ा आप रीडिंग करते रहिए, पैडागॉजी मैं अलग से आपको देने लगूंगा। चलिए ये बता दीजिए ये क्या है। देखो सीधी सी बात है, प्रैपोजिशन आया है, और प्रैपोजिशन को आपको क्या चाहिए होता है, प्रैपोजिशन को चाहिए होता है एक ऑब्जेक्ट, राइट। और प्रैपोजिशन का ऑब्जेक्ट जो है वो नाउन होता है या वो प्रोनाउन होता है। अब अगर ये फ्लाइंग आया तो ये प्रोनाउन तो है नहीं, और ये बनेगा नाउन। ये फ्लाइंग क्या है, नाउन। और आईएनजी वाले नाउन को हम क्या बोलते हैं, आईएनजी वाले नाउन को हम जेरंड बोलते हैं। तो afraid of flying, afraid of flying जो है, ठीक है ना, ये ध्यान रखना, वो आपका जेरंड के तौर पे कहलाएगा। पैडागॉजी के क्वेश्चन कोशिश करूंगा इंक्लूड करने की, बट उसके लिए मैं सेपरेट क्लासेस दे दूंगा यार, है ना। हाँ जी, उसके लिए सेपरेट क्लासेस मैं दे दूंगा। चलिए ये हमारा जेरंड है, ये हमारा क्या है दोस्तों, ये हमारा जेरंड है, ये ध्यान रखिएगा।
चलिए बता दीजिए क्या है यहां पर राइट आंसर। बहुत ध्यान से बनाना दोस्तों, क्वेश्चंस को धीरे धीरे टेक्निकल कर बनाया जा रहा है, ये ध्यान रखना। क्वेश्चंस को धीरे धीरे टेक्निकल बनाया जा रहा है। <coughs> Sorry, I can't seem to give reading my full attention these days. Reading बता दीजिए, ठीक है, आपके हिसाब से क्या बन पा रहा है। बहुत ध्यान से लगा रहा देखो दोस्तों, कोई गेस गेम नहीं होना चाहिए, तुक्केबाजी नहीं होनी चाहिए। देखो I can't seem to give reading, reading मतलब यहां पे बात वही आ रही है पढ़ना, ठीक है ना, यहां पर बात वही आ रही है पढ़ना, ठीक है। तो यहां पर अगर मैं बोलूं तो ये फिर से वही बन रहा है जेरेंड आपका, ठीक है। यहां पर आपको क्या बन रहा है, ये जेरेंड बन रहा है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए एट नंबर बताइए, बहुत ध्यान से बताना दोस्तों, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ये काफी लोग इसमें फंस जाते हैं, इसमें काफी लोग फंस जाते हैं, ध्यान से बनाना। I think that he was offended by your asking the question. चलिए बहुत ध्यान से, हाँ जी गर्म पानी बिल्कुल पिएंगे जी आज। आठ नंबर में यार तुम सारे ही जेरेंड बता रहे हो क्या? सुनो, कुछ और नहीं होगा क्या आज सिर्फ जेरेंड के अलावा? अच्छा देखो एक चीज ध्यान रखना, यहां पर भी क्या कह रहा है, तुम्हारा पूछना, और ये ध्यान रखना जेरेंड आती है तो उसके पीछे पोजेसिव एडजेक्टिव आ सकते हैं। जेर जेरेंड जब आती है ना तो उसके पीछे पोजेसिव एडजेक्टिव आ सकते हैं, क्योंकि जेरेंड भी तो नाउन ही है, ठीक है। तो इसके पीछे जो है ना ये आ सकते हैं माई, योर, हिज, हर, ठीक है, देयर, ये जेरेंड के पीछे आपको दिख सकते हैं। और देखो वो क्या कह रहा है, है ना, वो ऑफेंडेड है किस चीज से, तुम्हारे पूछने से। तो फिर से ना भी आ रहा है, अगर आप देखेंगे तो फिर से ना भी आ रहा है, तो ये आपका जेरेंड ही बनेगा। इसको आप क्या बोलेंगे, ये आपका जेरेंड ही बनेगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। I think he was offended by your asking the question, तो ये भी आपका जेरेंड ही बनेगा। चलिए हाँ जी, ये बताइए क्या है आपका, ध्यान से, तेजी से, स्पीड से बनाते जाइए।
Kathy was <laughs> Kathy was exhausted after her workout. Kathy was exhausted after her workout. ये बता दीजिए ये क्या है। देखो एक चीज ध्यान रखना, जब भी वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, ठीक है ना, तो वो आपका पास्ट पार्टिसिपल बन जाएगी। वर्ब की थर्ड फॉर्म जो है वो हमेशा क्या बनती है, वो आपका पास्ट पार्टिसिपल बनती है, ये ध्यान रखिएगा। जब भी आपके पास वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी तो वो पास्ट पार्टिसिपल बन जाएगी, राइट। तो हमारा ये क्या कहलाएगी, ये कहलाएगी हमारा past participle, right. Kathy was exhausted, यहां पर ये ध्यान रखना है ना, Kathy was exhausted, B for Bombay, past participle. चलिए <coughs> दस नंबर बता दीजिए क्या कह रहा है, बहुत तेजी से। हाँ जी, क्या है तुम्हारी क्वेरी? मेरा फास्ट है टुडे आज? नहीं, मेरा कोई फास्ट नहीं है यार, सॉरी। हाँ जी, I saw Kevin running down the street. हाँ जी, I saw Kevin running down the street. देखिए अब यहां पर दौड़ना नहीं है, है ना। हाँ जी, दौड़ते हुए, है ना, तो यहां पर मैंने केविन को देखा दौड़ते हुए, तो यहां पर अगर मैं बोलूं, यहां पर मीनिंग आ रहा है दौड़ते हुए, है ना, तो अगर मैं बोलूं तो ये जेरेंड नहीं हो सकता, ये आपका क्या बनेगा, ये आपका पार्टिसिपल बनेगा, ठीक है ना, ये आपका क्या बनेगा, पार्टिसिपल बनेगा, ये ध्यान रखिएगा। चलिए, तो अगर मैं बोलूं तो ये सिंपल सिंपल क्वेश्चन है बहुत, है ना। हाँ जी, अगर मैं बोलूं सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, है ना, और बहुत सिंपल है, ठीक, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे की कहानी बढ़ा लेते हैं, ठीक है ना, आगे देख लेते हैं आगे हमारे पास क्या है, ठीक, आगे देख लेते हैं आगे हमारे पास क्या है। चलिए, अच्छा दस क्वेश्चन अब मैंने लिए हैं प्रैपोजिशन से। मैं चाहूंगा कि ये दस में से आठ नंबर आपके जरूर आए। दस क्वेश्चन मैंने लिए हैं किसमें, प्रैपोजिशन से। बहुत दिन से हमने प्रैपोजिशन को टच नहीं किया था, तो दस क्वेश्चन मैं लेके आया हूं प्रैपोजिशन से, और मैं चाहूंगा कि आप लोग उसमें आठ नंबर लेकर आए, ठीक है। हाँ जी, चलिए, हाँ जी, the atmosphere comprises dash many gases. बहुत ध्यान से बनाइए दोस्तों। देखिए कंप्राइज के साथ ना कोई प्रपोजिशन हम नॉर्मली यूज नहीं करते हैं। हाँ, अगर कंसिस्ट होता है तो कंसिस्ट के साथ हम ऑफ यूज कर लेते हैं। कंप्राइज वर्ड के साथ हम नॉर्मली कोई प्रपोजिशन यूज नहीं करते, खासकर अगर वो एक्टिव वॉइस में होती है, है ना। खासकर अगर मैं बोलूं अगर वो एक्टिव वॉइस में होती है, ठीक, हाँ जी। चलिए, अगर पैसिव वॉइस में होता है तो फिर भी कंप्राइज्ड ऑफ बोल देते हैं, लेकिन अगर मैं कंप्राइज के साथ अगर मैं देखूं पैसिव एक्टिव वॉइस में तो वो कोई भी प्रपोजिशन नहीं आएगी। तो बी फॉर बॉम्बे जो है वो क्या है, हाँ जी, तो बी फॉर बॉम्बे जो है, ठीक है, हाँ जी, तो वो आपका माना जाता है। देखिए ये फास्ट के ऊपर आप इतना पूछ रहे हैं तो मैं बता ही देता हूं, क्या कहते हैं, तो कुछ कहानी मैं सुन रहा था कि मतलब माता देवी जो थी वो उनके क्या कहते हैं वाहन था शायद उल्लू, है ना, हाँ जी, माता देवी थी, उनका कुछ वाहन था उल्लू शायद, है ना, जो कहावत निकल के आई पीछे से, ठीक है। तो एक दिन नाराज बैठे थे वो, तो माता ने पूछा कि भाई आप क्यों नाराज हो, तो उन्होंने कहा कि आप सबकी पूजा तो होती है बट मेरी पूजा कोई नहीं करता, है ना। तो उन्होंने पूछा आप सबकी पूजा तो होती है बट मेरी पूजा कोई नहीं करता। तो उन्होंने कहा कि अब से मेरे मतलब मेरी पूजा के ग्यारह दिन बाद तुम्हारी पूजा होगी, है ना, हाँ जी, अब से मेरी पूजा के ग्यारह दिन बाद पूजा होगी। तो ग्यारह दिन बाद तब से उल्लू लोग जो है वो पूजे जाने लगे और उसी को करवा चौथ का नाम दिया गया, है ना। तो आज जो है वो उल्लुओं को पूजा जाता है। मैंने ऐसे सुना है, मैं कह नहीं सकता कि ये सत्य कहानी है कि नहीं, तो इसलिए मैं व्रत नहीं रखा है, ठीक है, हाँ जी। शायद ऐसा कुछ है, मुझे पक्का यकीन नहीं है, हाँ जी, मैं तो कहीं पढ़ रहा था। तो आज सारे उल्लुओं की पूजा की जाती है, तो जिन जिन की पूजा हो रही है सब महान व्यक्ति हैं, और क्या। बारह नंबर बता दीजिए, ऐसा कुछ है कि नहीं है मुझे नहीं पता, बट सुना है मैंने कहीं शायद, है ना, हाँ जी। और किसी को कुछ पूछना हो तो पूछ सकते हैं, ठीक है, हाँ जी।
लक्ष्मी जी का वाहन था शायद उल्लू, है ना? हाँ जी, तो वो नाराज बैठे थे, तो उन्होंने कहा भाई हमारे को कोई नहीं पूछता, आप ही आपको पूछते। उन्होंने कहा ले भाई ग्यारह दिन बाद तुम भी पूजे जाओगे। कॉक एंड बुल स्टोरी है, अच्छा अच्छा, हाँ जी। बारह नंबर बता दीजिए, क्वेश्चन पे आ जाते हैं, क्वेश्चन पे आ जाते हैं। प्रियंका सिंह जी मैंने बोला ना पैडागॉजी के सेपरेट क्वेश्चन ले लूंगा, आपको मेरी तरफ से पैडागॉजी की एडिशनल क्लासेस मिल जाएंगी, राइट, ये ध्यान रखना। चलिए आ जाइए, वापस आ जाइए, है ना। हाँ जी वापस आ जाते हैं, टाइम थोड़ा सा कीमती है और देख लेते हैं, है ना। चलिए बारह नंबर बता दीजिए। A well balanced diet is beneficial, beneficial के साथ क्या है, टू आता है, बेनिफिशियल टू हेल्थ, ठीक है। हाँ जी, a well balanced diet is beneficial to health, right. तो बेनिफिशियल के साथ हमारा क्या आता है, टू प्रेपोजिशन लगाते हैं, ये ध्यान रखिएगा, ठीक। चलिए थर्टीन नंबर, बहुत ध्यान से बताओ जरा, आ जाओ यार लाइन पे आ जाओ जरा, टाइम से क्वेश्चन कर लेते हैं। Let's not get into this, okay. हाँ जी आइए जरा क्लास कर लेते हैं, बाकी बातें अब छोड़ दीजिए। हाँ जी बहुत ध्यान से। जे जीड, जीड होता है मजाक उड़ाना, जियर मतलब होता है किसी का मजाक उड़ाना, ठीक है ना, रिडिक्यूल करना। जीयर्ड मतलब क्या होता है, किसी का मजाक उड़ाना, किसी को रिडिक्यूल करना, ये ध्यान रखना। तो जे जीयर्ड एट हिम, जीयर्ड के साथ क्या आता है, जीयर्ड के साथ एट आता है, ये ध्यान रखिएगा। <clears throat> तो अगर मैं बात करूं they jeered at him and his idea, they jeered at him and his idea, ठीक है। हाँ जी दोस्तों आज एक ही क्लास है, मैंने सोचा मिल लेता हूं, थोड़ा तबीयत मेरा मतलब ठीक नहीं है, ठीक है, तो थोड़ा कफ है, खांसी है, तो मैं बस जल्दी जल्दी क्लास चाहता हूं कि आपसे मुलाकात हो जाए, इसलिए मैं आ गया बस, otherwise I was suppose to take leave, ठीक है ना, ये ध्यान रखना।
चलिए बहुत तेजी से बता दीजिए। 14 नंबर, यार ये बड़े इंपॉर्टेंट, एक मिनट, 12 हो गया, 13 नंबर हो गया, 14 नंबर बहुत ध्यान से बताना, बहुत बहुत ध्यान से बताना दोस्तों, तेजी से स्पीड से बताते चलो। अरे भाई किसी पर्सनल बंदे पे कमेंट आप ना करें, है ना। हाँ जी, किसी पर्सनल बंदे पे कमेंट ना करें। चलिए बहुत ध्यान से देखो यार, ये बहुत ध्यान से बनाना, बहुत प्यारे क्वेश्चन है। देखो, he succeeded to the throne, he succeeded to the throne और he succeeded in his motive. यानी अगर आप किसी थ्रोन यानी आप किसी को सक्सीड करते हैं तो you succeed to the throne और he succeeded in his motive, right, ये ध्यान रखिएगा। तो यहां पर आंसर आ जाएगा टू और इन, यहां पर आंसर क्या आ जाएगा, टू और इन, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए जल्दी बताइए, बहुत ध्यान से बताना, बहुत ध्यान से। अच्छा, थोड़े टफ भी रहेंगे क्वेश्चन, थोड़े टेक्निकल रहेंगे, और सबसे बड़ी बात है न्यू क्वेश्चंस हैं, कहीं से कोई पिक नहीं है, कुछ नहीं है, नए क्वेश्चन बनाए गए हैं, तो बड़े ध्यान से बताना जल्दी से। चलो तेजी से आ जाओ, छोड़ दीजिए, कुछ व्यक्ति आते हैं क्लास में आनंद लेने, ठीक है ना, हाँ जी, कुछ व्यक्ति क्लास में आनंद लेने आते हैं तो उनको आप छोड़ दीजिए। I thought I would die from pressure, of pressure, by pressure, यहां पे आप कौन सा आनंद लगा सकते हैं। चलो मैं इसका इलाज कर देता हूं यहां से ब्लॉक करके पहले तो, और रिक्वेस्ट है आप भी जल्दी इसको जरा इलाज कर दीजिए। हाँ जी, चलिए बहुत ध्यान से बनाइएगा दोस्तों, क्या कह रहा है ये। अच्छा देखो ये दोनों जो है वो बाहर के प्रेशर से हो रहा है, तो इसमें ना दोनों में आप फ्रॉम लगाओगे। I would die from the pressure, जब आप एक्सटर्नल कोई चीज से आप डाई, कोई बंदा होता है तो फ्रॉम लगाया जाता है, ही डाइड फ्रॉम एग्जॉस्ट, है ना। तो इन दोनों में आप अगर मैं बोलूं तो हमारा फ्रॉम आंसर आएगा दोनों के अंदर जो है, ठीक है ना। हाँ जी, इसका दोनों में जो है, ठीक है, वो आपका क्या आएगा, सी आंसर आएगा, ये ध्यान रखिए। अगर आपको लगता है कोई भी फालतू बात करने आया है, आप प्लीज उसको तुरंत ब्लॉक कर दिया करें, rather than enjoying the stuff, okay. मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आपको लगता है कोई आदमी व्यक्ति फालतू बातें करने आया है, आप प्लीज उसको, है ना, ब्लॉक कर दिया करें, ये ध्यान रखना। हाँ जी, चलिए 16 नंबर बहुत ध्यान से देखिए, 16 नंबर बहुत ध्यान से यार, जल्दी जल्दी बता दो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए थोड़ा सीरियस लेवल पे लेके चलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत जरूरी क्वेश्चन है, बनाइए जल्दी से। हाँ जी, तेजी से बता दीजिए, स्पीड से बता दीजिए। देखिए एक चीज ध्यान रखना, जब म्यूचुअल बात आ जाए ना, क्या होता है, हमें लगता है कि हमें ना दो से ज्यादा आते ही अमंग लगाना है, लेकिन यहां पर एक म्यूचुअल है कि भाई लव, इन्फैचुएशन और अट्रैक्शन के बीच में, तो यहां पर अमंग नहीं लगाएंगे, यहां पर बिटवीन ही लगाएंगे। ऑल्दो यहां पर तीन चीजें हैं, कई बार ये पढ़ाया जाता है कि बिटवीन दो के लिए और दो से ज्यादा के लिए अमंग आता है, लेकिन यहां पर ये ध्यान रखना, यहां पर थोड़ा सा आपका है ना म्यूचुअल है, तीनों के बीच की बात हो रही है, तो यहां पर बिटवीन से ही काम चलाना पड़ेगा, राइट। चलिए नेक्स्ट वन बताइए ध्यान से, चलिए तेजी से यार, 17 नंबर बहुत ध्यान से बनाइए दोस्तों, तेजी से बनाइए। 17 नंबर बताइए कि क्या हो रहा है <coughs> दोस्तों, चलो जल्दी जल्दी बता दो। We reached dash conclusion, we reached Delhi, ये बता दीजिए क्या आएगा, बहुत ध्यान से बताना।
ध्यान से, डी नहीं है, सुनो डी नहीं है। अगर आप किसी डिसीजन पे पहुंचते हो तो रीच एट लगाते हो, ठीक है, या कंक्लूजन पे पहुंचते हो तो रीच टू नहीं बोलते, रीच एट बोलते हैं। Sorry, reach to a conclusion नहीं, रीच्ड एट अ कंक्लूजन, ठीक है। और बाकी दूसरा आपका क्या आएगा, नो प्रेपोजिशन। अगर आप किसी स्थान पर पहुंचते हो तो नो प्रेपोजिशन, आप किसी डिसीजन पे पहुंचते हो, कंक्लूजन पे पहुंचते हो तो एट आता है, ठीक है। We reached at a decision, we reached at a conclusion, ठीक है, ये ध्यान रखना, ठीक। और अगर मैं बोलूं तो अगर आप किसी स्थान पर पहुंचते हो तो नो प्रेपोजिशन आती है, ठीक। अगर आप किसी स्थान पर पहुंचते हो तो वो नो है ना, उसका आता है, ये ध्यान रखिएगा। जंप टू कंक्लूजन होता है, वर्ड के अकॉर्डिंग लगती है ये प्रेपोजिशन, ठीक है ना, वर्ड के अकॉर्डिंग लगती है, हर वर्ड जो है वो अलग प्रेपोजिशन के साथ चलता है, ठीक है, ये ध्यान रखिए। म्यूचुअल कैसे पहचानेंगे, मैंने अगर बोलूं there is you know there is a agreement between India Pakistan Bhutan Bengal, तो ये म्यूचुअल है, ठीक है ना, अमंग नहीं लगा सकते उसमें। जब कोई चीज, जैसे अगर चार लोगों के बीच में कोई चीज सीरीज हो रही है, ठीक है ना, ये ध्यान रखना, तो उसको बिटवीन में बोलेंगे। चलिए 18 नंबर बता दीजिए, बहुत ध्यान से, बहुत ध्यान से बनाओ यार, ये सीरियस नोट पे लेके चलो, बहुत इंपॉर्टेंट बातें करा रहा हूं इस टाइम में। हाँ जी, बहुत इंपॉर्टेंट बातें करा रहा हूं प्रेपोजिशंस के अंदर यार, जरूरी बातें हैं दोस्तों, बहुत जरूरी बातें हैं ये, है ना, ये क्वेश्चन जो है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, ध्यान रखिएगा। चलिए, यील्ड होता है झुक जाना, सरेंडर कर देना। यील्ड मतलब होता है सरेंडर कर देना, झुक जाना। और मैंने शायद पहले भी बताया, यील्डेड के साथ टू आता है। I yielded to his demand, तो मतलब मैं उसकी डिमांड के आगे सरेंडर कर गया, झुक गया, मैंने हार मान ली, मैं सरेंडर कर गया, मैं सकम कर गया, राइट। तो यील्डेड के साथ टू आपका आंसर जो है वो बनेगा, I yielded to his demands, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा, I yielded to his demands. चलिए नेक्स्ट वन बताइए, 19 नंबर, बहुत ध्यान से, <coughs> तेजी से जुड़ जाइए, कनेक्ट हो जाइए, लोगों तक वीडियो को पहुंचा दीजिए।
चलिए बहुत ध्यान से बता दीजिए। हाँ जी, we adapt our self, adapt के साथ आप क्या लगाते हैं? अडेप्ट टू। अगर आप किसी चीज में अडेप्ट करते हैं तो उसको हम बोलते हैं adapt to, right. Adapting to the situation, यानी एक तरीके से अपने आप को सिचुएशन के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर देना, ठीक है ना। हाँ जी, सब सिचुएशन के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर देना। देखिए मैं English का प्रैक्टिस करा रहा हूं और वो मैं करवा रहा हूं, है ना, बाकी का मेरे को आइडिया नहीं है, प्लीज ये बार बार कॉपी पेस्ट ना करें। हाँ जी, चलिए ट्वेंटी नंबर, ट्वेंटी नंबर ध्यान से, बहुत बहुत ध्यान से बनाइए। चलिए यार देखो, मैं जो प्रैक्टिस करा सकता हूं, ठीक है ना, वो करवा रहा हूं, प्लीज आप कॉपी पेस्ट ना करें, है ना। हाँ जी, ये बड़ा इरिटेटिंग होता है गाइस, बहुत इरिटेटिंग होता है ये जब आप कॉपी पेस्ट करते हैं, और जब आपको कोई हटा देता है तो फिर आप बुरा मानते हैं, ठीक है। ट्वेंटी नंबर बता दीजिए। I inquired dash him dash his health, क्या आंसर लगाएंगे? बहुत ध्यान से बनाइए दोस्तों, बहुत तेजी से। देखिए आई इंक्वायर्ड क्या लगाएंगे? ऑफ हिम और अबाउट his health, ठीक है। इंक्वायर्ड ऑफ हिम का मतलब होता है किसी चीज के बारे में पता करना, और अबाउट his health उसको आप बोल सकते हैं। एक मिनट रुक जाइए, मेरे पास कोई ऑप्शन ही नहीं छोड़ रही है, मैं क्या करूंगा। रुकिए अनिक्रेज भाई, चलिए। <coughs> हाँ जी, चलिए, I inquired of him about his health, ठीक है। हाँ जी, इक्कीस से पच्चीस जो है, है ना, इक्कीस से पच्चीस जो है वो थोड़े से है ना आपके सेंटेंस इंप्रूवमेंट है, जरा देख लीजिए उसको।
यार आपको लगे जो इधर उधर कर रहा है मैं कुछ नहीं कर सकता। देखो दोस्तों, कई बार हम लोग बड़े हेल्पलेस हो जाते हैं, हम लोग बुरे की कैटेगरी में बहुत जल्दी आ जाते हैं, ठीक है ना। हाँ जी, तो हम लोग बुरे की कैटेगरी में बहुत जल्दी आ जाते हैं, हमें ब्लॉक कर दिया, बट स्टूडेंट कभी कई बार अपना बिहेवियर नहीं देखते कि वो कैसा बिहेव करते हैं, है ना। तो थोड़ा सा हमें ध्यान रखना है that we are decent with you know everything. आपका मैसेज पढ़ लिया जाता है, अगर उस पर कुछ काम हो सकता है तो आंसर कर दिया जाता है, नहीं हो सकता तो हम कुछ नहीं कर पाते उसमें। चलिए ध्यान से देखिए, अब देखिए अगर नॉट ओनली सबसे शुरू में दे रखा हो तो आगे जो है ना वो इंटेरोगेटिव बनाते हैं, ठीक है। तो यहां पर आएगा not only did they go, क्योंकि यहां पर हम फोकस कर रहे हैं उस चीज के ऊपर, एम्फसाइज कर रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर आंसर कैसे बनेगा, नॉट ओनली दे वेंट नहीं, not only did they go, ठीक है। यहां पर देखो बात पर जोर दिया जा रहा है, और जब बात पर जोर दिया जा रहा है तो यहां पर इन्वर्जन चलाया जा सकता है। तो यहां पे जो आंसर बनेगा वो बनेगा one number. Not only did they go to see him, see the film, but also had dinner out. तो यहां पर आप ए में लगाएंगे रादर देन दे को पहले लाकर, ठीक है ना। हाँ जी, रादर देन दे को पहले लाकर आप इसको इन्वर्जन में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए बहुत सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, जल्दी से बता दीजिए। हाँ जी, बहुत सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों। भाई इन्वर्जन चलाना पड़ेगा क्योंकि वो फोकस मार रहा है उस पे कि भाई क्या कहते हैं उसने ऐसा नहीं किया, इन्वर्जन चलाइए इस पे, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। He told me that he was married, क्या आंसर आएगा? बहुत सिंपल है दोस्तों, ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन है और बहुत सिंपल क्वेश्चन है। Four years ago he was married, four years ago, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। He told me that he was married four years ago. चलिए नेक्स्ट वन बताइए, डिस्पोज के साथ कौन सी प्रपोजिशन लगाएंगे या फिर खाली नो इंप्रूवमेंट में चले जाएंगे? ध्यान से बता दीजिए, बहुत तेजी से बहुत स्पीड से बताते चलिए। चलिए बहुत तेजी से बहुत स्पीड से बताते चलिए। We have already disposed our old house. चलिए We have already disposed our old house. देखिए ये होता है डिस्पोज्ड ऑफ, मैंने काफी बार लिया है ये क्वेश्चन। डिस्पोज्ड के साथ सिंगल एफ आता है, डिस्पोज्ड ऑफ होता है सेल आउट कर देना, बेच देना या फिर निकाल देना, डिस्पोज ऑफ कर दी है। जैसे कई बार हम मांगते हैं ना यार वो बुक्स दे दो, आपने कहा यार ये तो डिस्पोज ऑफ कर दी है मैंने। डिस्पोज ऑफ का मतलब आपने बेच दी है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो डिस्पोज ऑफ एक अच्छा वर्ड है, है ना, ये ध्यान रखिएगा। चलिए ये भी बहुत फेमस हो चुका है क्वेश्चन, मुझे लगता है कि आप सब लोग इसको कर पाएंगे। ये भी बहुत फेमस क्वेश्चन हो चुका है दोस्तों, और I hope कि आप लोग इसको कर पाएंगे। चलिए ध्यान से बनाइए दोस्तों, तेजी से स्पीड से बनाते चलिए। हाँ जी बिल्कुल, आज इलाज किया जाएगा, गले का भी तबीयत का भी बिल्कुल इलाज किया जाएगा, है ना। हाँ जी शुक्रिया आपके कंसर्न के लिए। चलिए देखिए, अगर कोई भी कैंडिडेट है तो वो टेस्ट को लेता है और जो कोई टीचर होते हैं वो टेस्ट को देता है। तो यहां पर ये उल्टा बोला जाता है, गिव के बदले कैंडिडेट जो है वो टेस्ट को टेक करेगा, ये ध्यान रखना। All the candidates will take a test on Friday, तो यहां पर टेकिंग टेस्ट आता है। और अगर टीचर है तो teacher is going to give test tomorrow, तो टीचर गिव करता है, कैंडिडेट जो है वो टेक करता है। तो ये कई बार थोड़ा सा कंफ्यूजन रहती है, ध्यान रखिएगा। चलिए ध्यान से बताइए, ध्यान से बताना, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। चलिए बहुत ध्यान से, 25 नंबर कुछ लोगों का गलत होने वाला है, तो 25 नंबर क्वेश्चन को आप थोड़ा ध्यान से लगाइए। 25 नंबर क्वेश्चन कुछ लोगों का है ना, हाँ जी चलिए, हाँ जी बहुत ध्यान से 25 नंबर बताइए। His friends could not tell me why he did not come to college yesterday. बहुत ध्यान से बताना दोस्तों, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत आसानी से बनाया जा सकता है। चलिए नो इंप्रूवमेंट लगाने वाले सॉलिड बंदे हैं, जो लोग यहाँ पे नो इंप्रूवमेंट लगा रहे हैं बहुत सॉलिड बंदे हैं, ठीक है। यहाँ पर कोई भी इंप्रूवमेंट की जरूरत नहीं है, ये ध्यान रखना, ठीक। हाँ जी, क्योंकि इसको आप प्लेन फॉर्म में ही बनाओगे। जब भी कोई क्लॉज मेन उसका पार्ट बन के आता है ना, वो प्लेन फॉर्म में बनता है। तो why did he not come नहीं हो सकता, why had he not come नहीं हो सकता, ठीक है ना, क्योंकि वो इंटेरोगेटिव है, ठीक है। चलिए 25 नंबर डी फॉर दिल्ली हमारा राइट आंसर है। अब एक काम करते हैं, 10 हमारे पास वोकैब है, जल्दी खत्म कर लेते हैं और देखते हैं कि क्या बन पा रहा है। सीटेट वालों को मैं बोल चुका हूं, कल भी मैंने बताया था, रीडिंग एक बहुत बड़ी चीज है और उसके बाद आप पेडागॉजी करिए, है ना। यहां से वोकैब और बाकी चीजें ग्रामर में कराता चल रहा हूं, पेडागॉजी की अलग क्लासेस दूंगा, ये ध्यान रखना, राइट। चलिए बहुत ध्यान से कॉवेनेंट का मीनिंग बता दीजिए। ओके, आज चाय पी जाएगी, बिल्कुल, है ना, हाँ जी बिल्कुल चाय पी जाएगी, गले का इलाज किया जाएगा, धीरे धीरे ठीक होता है तबीयत, कोई दिक्कत नहीं है। कॉवेनेंट साइन कर लिया है इंडिया ने पाकिस्तान के साथ, ठीक है। Israel signed a covenant with you know like you can say the Philistine not to have attack on each other. तो अगर बोलूं तो कॉवेनेंट को हम बोलते हैं कॉन्ट्रैक्ट। अगर आपने किसी के साथ कोई कॉवेनेंट साइन करा है तो उसको हम बोलते हैं कॉन्ट्रैक्ट, राइट, ये ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट वन बताइए। चलिए बहुत ध्यान रखिए, बहुत तेजी से और बहुत शानदार वर्ड आपके सामने आने वाले हैं जो अगले 10 वर्ड है। मैनेस का मतलब बता दीजिए क्या होता है, बहुत स्पीड से बहुत तेजी से बता दीजिए। What do you mean by the word menace? चलिए, मैनेस का मतलब होता है थ्रेट, धमकी। I am receiving menace from you know some of the gundas, okay. तो अगर बोलूं कोई कहते हैं ना पॉल्यूशन मैनेस, देखो पॉल्यूशन मैनेस बहुत फेमस वर्ड है English में, ठीक, हाँ जी। तो पॉल्यूशन एक थ्रेट की तरह ही तो आ रहा है। अभी आप देखेंगे बहुत बुरे हालात है दिल्ली के अंदर और अगले कुछ 10-15 दिन में और बुरे हालात होने वाले हैं। तो पॉल्यूशन मैनेस कोई भी उसका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन फाइंड आउट नहीं कर पा रहा, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। चलिए हाँ जी, 28 नंबर बता दीजिए, यार्ड स्टिक्स क्या होता है? यार्ड स्टिक जल्दी से ध्यान से अच्छे से बताने की कोशिश करिए। What do you understand by the word yardstick?
देखिए कुछ कंपनीज है वो कुछ एक यार्ड स्टिक्स फॉलो करती है, जैसे मैकडी हो गए या फिर या कोई भी है ना, मतलब इनके एक यार्ड, जैसे कोई फूड कंपनीज होती है उनके कुछ यार्ड स्टिक्स होते हैं कि भाई ठीक है वो आज का जितना भी फूड है वो कल यूज नहीं करेंगे, या फिर कुछ और सर्टेन रूल्स रेगुलेशंस फॉलो करते हैं। तो there are company who follow yardsticks, यानी कुछ स्टैंडर्ड फॉलो करते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, यार्ड स्टिक्स का मतलब क्या है, वो होता है स्टैंडर्ड फॉलो करना। ठीक, टच स्टोन बोल सकते हो, बिल्कुल सही वर्ड है। स्टैंडर्ड फॉलो करना, कुछ बेसिक्स फॉलो करना, ठीक है, उसको यार्ड स्टिक्स बोलते हैं। चलिए जल्दी बताइए डलसेट का मतलब क्या होता है। जिसको भी इंग्लिश समझ नहीं आती सबसे पहले वो रीडिंग से स्टार्ट करे। मैं पक्का बोलता हूं आपकी इंग्लिश ऑलरेडी सही हो जाएगी। कभी भी अगर आप इंग्लिश में बिल्कुल खराब है, मानते हैं कि आपको कुछ नहीं आता, आप कभी ग्रामर से स्टार्ट मत करिए, कभी भी अच्छा नहीं जाएगा। किसी की इंग्लिश अगर बिल्कुल पुअर है जो मानता है, तो वो रीडिंग से स्टार्ट करे, एक दो महीना रीडिंग करे, उसके बाद वो इंग्लिश को सीखना स्टार्ट करें। आप दो महीने अगर रीडिंग करेंगे, बेसिक रीडिंग करिए, तो आप दो महीने बाद वैसे ही कॉन्फिडेंट फील करेंगे इंग्लिश में। चलिए डलसेट वॉइस क्या होता है, बहुत ही मीठी आवाज है ना, जिसको मेलोडियस वॉइस बोल सकते हैं, ठीक है ना, जिसको हम बोल सकते हैं बड़ी मेलोडियस वॉइस है, ठीक, तो इसको हम बोल सकते हैं बड़ी स्वीट है, है ना, बड़ी सूदिंग सी वॉइस है, बड़ी सूदिंग सी वॉइस है, तो इसको मैं बोलूंगा स्वीट, राइट। क्या बोल सकते हैं हम इसको, स्वीट बोल सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। चलिए हाँ जी, फ्लैबरगास्टेड बताइए वर्ड क्या कह रहा है। डल्सिफाई स्मूथ करना ही होता होगा, फिर डल्सिफाई करना स्मूथ करना ही होता होगा। चलिए फ्लैबरगास्टेड हो जाना क्या होता है guys, I got flabbergasted to see the knowledge of that student. Okay, मैं सोचा भाई कोई ऐसे ही होंगे स्टूडेंट नॉर्मल से, but he I was flabbergasted to see the knowledge. उनकी नॉलेज देखकर मैं बिल्कुल आश्चर्यचकित हो गया। तो फ्लैबरगास्ट मतलब होता है एस्टोनिश हो जाना, फ्लैबरगास्ट का मतलब होता है एस्टोनिश हो जाना, आश्चर्यचकित हो जाना, राइट। और इसके लिए आप कौन सा वर्ड लगाएंगे, डमफाउंडेड, है ना। I was dumbfounded to see his knowledge. Flabbergast अपने आप में एक बहुत टफ वर्ड माना जाता है, बट आप और हम लोग तो इसको आसान बना चुके हैं, ठीक है ना। आप और हमारे लिए ये वर्ड बिल्कुल आसान लग रहा है मुझे, ठीक है ना। फ्लैबरगास्ट हो जाना मींस डमफाउंडेड, राइट, ये ध्यान रखना।
चलिए नेक्स्ट वन बताइए, राउट क्या होता है? ध्यान से बताना दोस्तों, राउट वर्ड बड़ा प्यारा वर्ड है राउट English में। हाँ जी, 2024 में इलेक्शन है, देखते हैं किसका राउट होता है और किसका ट्रायम्फ होता है, ठीक है ना। इलेक्शन राउट, इलेक्शन राउट का मतलब 2014 2019 में है ना भाई, एक पॉलिटिकल पार्टी को ट्रायम्फ मिला, दूसरी पॉलिटिकल पार्टी को राउट देखना पड़ा। राउट का मतलब जैसे इलेक्शन राउट बोलते हैं, इलेक्शन राउट का मतलब होता है एक तरीके से अगर मैं बोलूं तो इसको हम बोलते हैं डिफीट, हार, है ना, इसको हम क्या बोलते हैं, डिफीट। और ये वर्ड ऐसे ही लिखा आता है इलेक्शन राउट, ठीक है ना, ये वर्ड ऐसे ही लिखा आता है इलेक्शन राउट, राइट, ये ध्यान रखिएगा। डिबैकल, फियास्को बोल सकते हैं, कुछ हद तक क्लोज है। चलिए काउंटरफीट का मतलब क्या होता है दोस्तों, जल्दी से बता दीजिए। What do you mean by the word counterfeit? Counterfeit notes पकड़े गए, अगर किसी के पास से काउंटरफीट नोट्स पकड़े गए तो क्या पकड़ा गया है, जल्दी से देखिए। मैंने बोला उसके पास से काउंटरफीट नोट्स पकड़े गए। काउंटरफीट नोट्स का मतलब होता है कि उसके पास से क्या पकड़े गए, फेक नोट्स पकड़े गए। काउंटरफीट का मतलब हिंदी में होता है जाली, ठीक है ना, या जिसको बोलते हैं हम फेक टाइप में। तो यहां पे आंसर आ जाएगा फोर्थ नंबर, काउंटरफीट का मतलब ये ध्यान रखना। चलिए, तो काउंटरफीट नोट्स का मतलब क्या है, वो फेक है, वो जाली है, ठीक है, ये ध्यान रखिए। काउंटरफीट नोट्स का मतलब कि वो फेक है और वो जाली है। चलिए टेनेट्स बता दीजिए, let's do it fast. Tenets बता दीजिए क्या है, तेजी से स्पीड से बता दीजिए टेनेट्स क्या होते हैं। We follow certain tenets in our life, है ना, we follow certain tenets in our life, है ना, डॉक्ट्राइन बोलते हैं इसको, इसको हम डॉक्ट्राइन कुछ हद तक डॉक्ट्राइन भी बोल देते हैं, ठीक है। We follow certain tenets and doctrines in our life, हम जीवन में कुछ सिद्धांतों को फॉलो करते हैं, कुछ हमारे विश्वास है, कुछ सिद्धांत है जिनको हम फॉलो करते हैं, राइट। तो टेनेट्स मतलब होता है बिलीफ, इसको आप बोल सकते हो सिद्धांत बोल सकते हो, राइट। कुछ आप रूल फॉलो करते हो, कुछ आपके विश्वास है जिसको आप टेनेट्स बोलते हो। चलिए करिश्मा बता दीजिए क्या होता है।
कुछ लोगों का ना अपने लेवल पे करिश्मा होता है, जिनका कोई करिश्मा को ना मैच नहीं कर सकता। अगर मैं बोलूं कुछ लोगों का एक एक सॉलिड करिश्मा होता है जिनको कोई मैच नहीं कर सकता, उनकी एक बड़ी क्या होती है, चार्मिंग पर्सनालिटी होती है, ठीक है ना, कहते हैं ना करिश्मेटिक पर्सनालिटी है। तो कई लोगों का करिश्मा, मैं शायद इसका प्रोनाउंसिएशन सही कर रहा हूं, करिश्मेटिक पर्सनालिटी होती है, करिश्मा होता है। तो अगर मैं बोलूं तो उनका अपना एक चार्म होता है, एक उनका अपना एक अट्रैक्शन होता है, लोग उनसे बड़े प्रभावित होते हैं, लोग उनसे बड़े अट्रैक्ट हो जाते हैं। तो कई लोगों की एक चार्मिंग पर्सनैलिटी, एक बहुत अच्छा करिश्मा होता है जिसको हम चार्म नाम वर्ड से बोल सकते हैं, राइट, ये ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट वन बताइए, यूलॉजी आज का लास्ट वर्ड है, ऑरा वर्ड बोल सकते हो, किसी का एक ऑरा होता है, कहते हैं ना एक उसका एक ऑरा है, जिसको हिंदी में बोलते हैं एक आभा है। किसी के आने से घर में रोशनी हो जाती है, एक, एक कहते हैं ना कई लोग की पर्सनालिटी ऐसी होती है, एक उनका आभा ऐसा होता है, ठीक है ना। हाँ जी, चलिए यूलॉजी क्या होता है? यूलॉजी किसी के मरने के बाद अगर उसकी प्रशंसा की जाए तो उसे हम English में यूलॉजी बोलते हैं, उसे हम प्रेज बोलते हैं, प्रेज आफ्टर डेथ। किसी के मरने के बाद अगर उसकी प्रशंसा की जाए तो उसे हम यूलॉजी बोलते हैं, ये ध्यान रखिएगा, which is called praise after death, right, ये ध्यान रखिएगा। चलिए हाँ जी, कॉन्ग्रेचुलेशन है जी आपका, अगर सिलेक्शन हुआ है तो मेरी तरफ से बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस। ओके, चलिए आज दोस्तों बस इतना ही है, शुक्रिया आने के लिए। आज और कोई क्लास नहीं है, कल दोनों क्लासेस होंगी, आठ बजे वाली भी और साढ़े दस बजे वाली भी। और संडे जो है मैं बता देता हूं, संडे टीजीटी पीजीटी चैनल पर हम कॉमन एरर की मैराथन कर रहे हैं। संडे टीजीटी पीजीटी चैनल पर हम कॉमन एरर की मैराथन कर रहे हैं, ठीक है। कब होगी ये? संडे, और कहां पर हो रही है? टीजीटी पीजीटी चैनल पे, राइट, ये ध्यान रखिएगा। कॉमन एरर की मैराथन, कॉमन एरर हमने बहुत टाइम से नहीं करी, तो एक मैराथन में सीधा खिसका देंगे सारी कॉमन एरर को, राइट, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आज इतना ही टाइम है बस, शुक्रिया आने के लिए, अपना कीमती समय देने के लिए, और बाकी मैं मिलूंगा कल सुबह आपसे दोबारा, ठीक है। हाँ जी, thank you so much, bye bye, है ना। हाँ जी, thank you so much, bye bye. <clears throat> चलिए thank you, bye bye from my side, और आज बस इतना ही है, शुक्रिया दोस्तों। चलिए बाय बाय एवरीवन।